प्रेम प्रसंग के चलते हुआ है जिसमें लाठी डंडों के साथ जमकर धारदार हतेयार चले हैं इस घटना में पाँच लोग गंबी रूप से घायल होना बताय जा रहे हैं जिनका इलाज जिला अस्पताल सागर में जारी है बताय जा रहा है कि भानगर थाना चेतर के खजुरिया गाउं में बीती रात प्रेम प्रसंग को लेकर दो पक्च आमने सामने आ गए थाना चेतर के दाट के नवासी जैकुमार यादा और रामकुमार यादा के साथ भानगर से उत्तर प्रदेश के बासपुर लोट रहे थे तबी खजुरिया गाउं के पास जैकुमार यादाओ के साथ कॉलेज में पढ़ने वाले आदर शेयादाओ ने सुरेंद रियादाओ भारत यादाओ और धुरोब यादाओ के साथ मिलकर दूसरे पक्च के जैकुमार यादाओ और रामकुमार यादाओ से गाली गलोच की इसके बाद घटना में जमकर लाठी डंडे और धारदार हतियार चल गए जिसमें पाँच लोग गंभी रूप से घायल हो गए जिनका इलाज सागर जिला अस्पताल में किया जा रहा है फिलाल पुलिस ने दोनों ही पक्चों पर मामला दर्ज कर आगे की जाश शुरू कर दि है ब्यूरो रोपोर्ट सागर एक्सप्रेस न्यूज